Hello friends, let's start lecture number 3. G O go, go का मतलब होता है जाना। अभी मैं आज के लेक्चर में आपको छोटे-छोटे ऐसे सेंटेंस भी सिखाने वाला हूँ जो हर रोज़ के हमारे ज़िंदगी में हम हरदम इस्तेमाल भी करते हैं। मैंने पहले आपको बताया है कि कोई चीज़ आपको सीखना है तो अभी हम बेसिक का सीख रहे हैं, तो इसमें मैं आपको छोटे-छोटे वर्ड्स बताऊंगा और छोटे-छोटे सेंटेंस बताऊंगा ताकि आपको ध्यान में रखने में आसानी जाए। इसे कोई रट्टा मार के याद करो ऐसा मैं नहीं कहता हूँ, बार-बार सुनोगे, बार-बार देखोगे तो वो पक्का होते जाएगा। और दूसरी बात, यहाँ पे ये रिपीट भी होने वाले हैं, राइट। तो ये स्पेलिंग है जी ओ गो, गो यानी जाना। देखो अभी स्मॉल जी है, स्मॉल ओ है। अब तक मेरे ख्याल से आपने ए बी सी डी तो पक्का कर लिया होगा। अभी हम आगे बढ़ते हैं, अगर नहीं किया है तो कर लेना। नेक्स्ट, अभी देखिए T H E R E, T H E R E, there यानी वहां पे, वहां, राइट। तो अभी दोनों का मिलके क्या बनता है? गो देयर, वहां जाओ। हमें बहुत बार लोगों को ये कहना पड़ता है कि वहां जाओ, राइट। तो कोई ऐसी सिचुएशन है, कोई आपको रास्ते में एड्रेस पूछता है तब हम बताते हैं वहां जाओ। या कोई हमारा दोस्त हमें कुछ पूछता है तो हम बोलते हैं कि भाई ये मॉल में आपको मिलेगा, वहां जाओ, गो देयर, राइट। कोई हमें पूछता है कि कोई इंसान हमें कहाँ मिलेगा तो हम कोई एड्रेस बोलते हैं और बोलते हैं वहां जाओ, go there, G O go there, T H E R E there, go there, right.
रिपीट कीजिए, G O go, T H E R E there, go there. आपको वापस उसका स्पेलिंग अच्छे से याद करना है, मीनिंग याद करना है, तो आप वापस वीडियो में पीछे जाके ये कर सकते हैं। चलिए हम अगला सी ओ एम ई कम यानी आना। जैसे हम गो बोलते हो जाओ, कम यानी आओ, इस तरीके से भी हम उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आना ये भी उसका मीनिंग होता है, आओ ऐसा भी बोलते समय हमें ये वर्ड इस्तेमाल करना पड़ेगा। फिर से एक बार सी ओ एम ई कम, इसका उच्चार क्या होता है? कम, और मतलब क्या होता है? आना। I N इन यानी अंदर, I N इन यानी अंदर। ओके, कम इन अंदर आओ। कम इन हमें बहुत बार ऐसा बोलना पड़ता है, कोई पूछता है कि भाई मैं आऊँ तो बोलते हैं हम लोग बोलते हैं कम इन। अभी मैं आपको फिर से बता दूं, इसमें से किसी को अगर ये मालूम है ये वर्ड्स तो आप आगे बढ़ जाओ, नहीं मालूम है तो इसको करो, क्योंकि हमने ये वर्ड्स इस तरीके से डिज़ाइन किए हैं कि जो अगला हमारा ट्रेनिंग प्रोग्राम है स्पोकन इंग्लिश का, वो आपको आसान जाए। तो बेसिक वर्ड्स आपको पता होने चाहिए, बेसिक छोटे-छोटे सेंटेंस आपको पता होने चाहिए। यहाँ पे हम सब रेडी आपको दे रहे हैं, वह सेंटेंस मेकिंग आप सीखने वाले हो, कैसे सेंटेंस बनता है, ग्रामर का भी कुछ पार्ट आप उसमें सीखोगे, राइट। लेकिन वो सीखने के लिए कुछ बेसिक नॉलेज हमें होना चाहिए, इसके लिए ये है। अब इसमें से कुछ वर्ड्स आपको पता है तो आगे बढ़ जाओ, और नहीं पता है तो इसकी प्रैक्टिस कर लो। दोस्तों आपको ये पूरा कोर्स ख़त्म करते करते बहुत बढ़िया बेसिक इंग्लिश का नॉलेज हो जाएगा। Let, L E T let, दूसरा भी एक लेट होता है लेकिन वो आप यहाँ पे नहीं देखते। एल ई टी लेट यानी करने दो, करने दो भाई, लेट हिम डू इट, उसको वो करने दो, राइट। तो L E T let, capital E और टी, लेट, करने दो।
अस, यू, देखो स्मॉल यू है, स्मॉल एस है, अस हमें। पहला था लेट, करने दो, और ये क्या है? अस, हमें। अब ये नया वर्ड और P L A Y play, खेलना। P L A Y play यानी खेलना। Let us play, चलो खेलते हैं। इसका मतलब क्या होता है? Let us play, चलो खेलते हैं। इसको हम दूसरी तरीके से भी बोलते, बोल सकते हैं, चलो हम खेलने देते हैं। जैसे उसका लेट का मतलब करने दो वगैरह ऐसा है ना, तो हम अपने आप को ये बोल रहे हैं कि चलो हम अपने आप को खेलने देते हैं, मन में ऐसा फीलिंग है। लेकिन हमारे रेगुलर लैंग्वेज में हम कैसा बोलते हैं? चलो खेलते हैं। तो हम अपने आप को परमिशन दे रहे हैं, हम अपने आप को अनुमति दे रहे हैं कि खेलने दो। तो ऐसा उसका सेंटेंस कैसा आता है बोली भाषा में? चलो खेलते हैं, let us play. अब इंग्लिश में क्या है? Let us play यानी चलो खेलते हैं। लेट का अर्थ आपको समझ में आ गया है, राइट? परमिशन देना यानी चलो करते हैं वो। अस यानी हम, play, P L A Y play यानी खेलना, let us play. P E N pen, रोज जो इसका इस्तेमाल करते हैं और यही वर्ड हम इस्तेमाल करते हैं, बस उसका स्पेलिंग आपको यह ख्याल में लेना है, पी ई एन पेन। हमारे हर रोज की भाषा में भी उसको हम कलम या कुछ ऐसा वर्ड नहीं इस्तेमाल करते, पेन ही बोलते हैं। इसके लिए बहुत मुश्किल नहीं है। ये भी वर्ड हम बार-बार इस्तेमाल करते हैं, बस इसका स्पेलिंग आप समझ लो, P L E A S E please, कृपया, प्लीज। ये प्लीज और सॉरी ये सबको पता है। तो please, P L E A S E please. फिर भी हमको अगर स्पेलिंग पक्का नहीं है तो ये समझ लेना है यहाँ पे। और इसका मिला के सेंटेंस क्या बनेगा? Pen please.
कृपया मुझे पेन दो, राइट। हम हर रोज कृपया वगैरह हिंदी में नहीं इस्तेमाल करते, इसके लिए सीधा सीधा मुझे पेन दो ऐसा यहाँ लिखा है। लेकिन जब मांगते हैं तब कृपया उसके अंदर होता ही है, क्योंकि हमारा टोन वैसा होता है। हाँ भैया पेन दो ना। तो यहाँ पे रिक्वेस्ट अपने आप उसके इमोशन में है, बात करने के ढंग में है। वही इंग्लिश में हमें कैसे करना पड़ेगा? पेन प्लीज, वो प्लीज डालना ही पड़ेगा, पेन प्लीज। तो इस हिसाब से समझना है। मैंने आपको मीनिंग बोला है, पेन का मतलब पेन ही है जो हम हर रोज इस्तेमाल करते हैं, तो उसको हिंदी में वापस कलम करके या कुछ करके समझने की कोशिश करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये रोज़मर्रा का वर्ड है। और प्लीज़ यानी कृपया, कृपया मुझे पेन दो। चलो वापस रिवाइज हो रहा है ये word, C O M E come यानी आना, सी ओ एम ई कम आना। जब हम आते हैं उसको कम बोलते हैं, जाते हैं तब जियो गो होता है। दूसरा वर्ड अभी नया आ रहा है here, H E R E here, यहाँ। देखिए आपको बहुत ज़्यादा नए वर्ड एक लेक्चर में मैं नहीं दे रहा हूँ, बहुत ज़्यादा सेंटेंस भी नहीं दे रहा हूँ, और ए, एक लेक्चर को आप बार-बार सुनोगे इसके लिए छोटा भी रख रहा हूँ ताकि आप बार-बार सुन के उसको पक्का कर सको। H E R E here यानी यहाँ पे, मिला के क्या बनेगा? कम हियर, यहाँ आओ। कम का मतलब आओ, हियर का मतलब यहाँ, सी ओ एम ई कम आओ, H E R E here यहाँ, come here, come here, come here, यहाँ आओ। ये वर्ड्स को पक्का करने के लिए उसका कैसा उच्चारण होता है वो समझने के लिए वापस आप वीडियो को पीछे जाके देख सकते हैं। So that's it for today my dear friends. इतना ही आज हम सीखेंगे। और कल भी हमने ये वर्ड भी देखा था, thank you, U Y O U यानी आप, तो thank you आपको धन्यवाद। Thank भी हमने देखा था, धन्यवाद, T H A N K thank, so thank you. और see you in the next one यानी अगले लेक्चर में मिलते हैं। चलो बहुत बहुत धन्यवाद।